हेलो गाइस गुड इवनिंग मैं हूँ नंदिनी और मैं हूँ मुंबई से और मैं यहाँ, मेरा होम टाउन नहीं है बट मैं इधर ही रहती हूँ because मेरे हस्बैंड का जॉब है इधर, वो डिफेंस में है तो हमारा पोस्टिंग आते रहते हैं, इसलिए हम इधर उधर जाते रहते हैं। सो, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। अभी बज रहे थे शाम के आठ और मैंने सोचा कि ये गाउन को मैं स्टिच कर लेती हूँ because इसका सिलाई खुल गया था और मुझे मॉर्निंग में काम करते टाइम हड़बड़ी होती है तो मेरे कपड़े गंदे हो जाते हैं सो मैं मैक्सिमम टाइम सुबह सुबह इसको पहन लेती हूँ। और इसको ये ना करते करते अचानक से कुकर ने सीटी दे दी, देखा तो उसमें पानी बहुत कम था तो दाल थोड़े गाढ़े हो गए थे तो गर्म पानी करके उसी में डाल रही थी। और अभी कुकर में चावल उबल रहे थे। सो मैं आके फिर से स्टिचिंग करने लग गई और आज मैंने बनाया है डिनर के लिए दाल, चावल, दही और मैंगो। बहुत ही सिंपल सा था हमारा डिनर। मैक्सिमम हम शाम को दाल, चावल, खिचड़ी, तहरी ही खाते हैं बिकॉज़ माय हस्बैंड टोल्ड कि हमें हल्का खाना चाहिए। ये फ़ूड के कुछ ऑर्डर आए थे तो मैंने उनको खाना बना के दिया और ये क्लिप मैंने ज़्यादा नहीं ले पाया था। सो यहाँ पे रोटी था, पापड़ था, पनीर की सब्ज़ी थी और एक में राइस थे। सैलड भी काट के दिया था। सो ये वो वाला खाना है। उसके बाद गाइस फिर मैंने थाली लगाई और मैं खाना खाने बैठ गई। हस्बैंड बोल रहे थे कि वो थोड़ा लेट खाएँगे, वो इसलिए लेट खाते हैं, वो ऑफिस से कल सेवन थर्टी तक आए थे और उसके बाद फिर उन्होंने चाय पिया तो इतनी जल्दी खाना खाने का मन नहीं करते हैं ना, तो उन्होंने कुछ नाइन थर्टी के अराउंड खाना खाया, बट मैं एट थर्टी खा लेती हूँ बिकॉज़ मुझे मेडिसिन लेनी होती है। और मैं इधर उधर ना इसलिए मंडरा रही हूँ, कभी लाइट ऑन करती हूँ तो गर्मी लगती है, लाइट बंद करती हूँ तो दिखता नहीं है। यहाँ पे मैं अपना पानी लेके आ गई। पता है ये प्लेसमेंट जो है ना, इसे मैं मैक्सिमम टाइम थाली रखने के बाद ही मुझे याद आता है कि अरे इसको भी रखना है। डेली मेरे साथ ऐसे ही होता है, डेली मैं सोचती हूँ कि पहले प्लेसमेंट रखूँगी फिर थाली लेके आऊँगी, बट ऐसा कभी नहीं होता, हमेशा मैं भूल जाती हूँ। डिनर के टाइम भी मैं भूल गई थी। ये पता कौन से वाले मैंगोज़ थे, कच्चे आम को लाके मैंने आटे की टंकी में डाल दिया था और फिर पका के उसके बाद फिर मैंने उसको खाया था। तो यहाँ पे मैं दाल चावल, दही और आम खा रही हूँ। ये मैं ना आपको अपना ड्रेस दिखा रही थी कि कैसा लग रहा है। अभी सुबह हो चुकी है और पाँच बज गए हैं, ठीक है। पाँच बजे मैं उठ गई थी जल्दी, आ, कुछ साढ़े चार पे ही उठ गई थी आज, बिकॉज़ मुझे ना आज चने बनाने थे। यहाँ मेरी पूजा भी हो चुकी है, ठीक है। तो क्या था कि चने उबलने में थोड़ा टाइम लगता है, तो ब्रेकफास्ट के लिए मैंने आज बनाए थे चने और आलू मिक्स करके बनाते हैं हम, पर मेरे वाले में आलू नहीं है, हस्बैंड के टिफ़िन में आलू और चना रखा था बिकॉज़ मैं अभी आलू नहीं खाती हूँ।
वेट लूज़ करना है ना। ये मैंने ओटीपी से कुछ सामान मंगाए थे, एक नारियल जो कि डेली आता है, उसके बाद मैंगोज़ drumstick की सब्ज़ी खाना था तो drumstick ऑर्डर किए थे और कुछ एक सब्ज़ी और हाँ भिंडी और मंगाया था कि शाम को वो बना लूँगी। आजकल मैं डेली कोशिश करती हूँ कि कुछ ना कुछ ग्रीन ज़रूर खाऊं। तो वही, यहाँ तक कि मेरे भाई का फ़ोन आया, उसने देखा कि मैंने ग्रीन वाले आम खाए तो बोला, अरे ग्रीन के साथ तुम ये भी खाने लगी। और यहाँ पर मेरे हस्बैंड जा चुके हैं और मैं अपने सारे जो रात को कपड़े धोए थे उनको अभी फोल्ड करके रख दिया। अभी भी मैं वही लड़की हूँ गाइस जो टीनेज में होता है ना कि ब्रा पैंटी को कोई देख ना ले, उसको कपड़े के नीचे ढक के रखो। अभी आपने देखा होगा कि मैंने वही करके रखा, अभी भी मेरी वही आदत है, अभी मैं वही हूँ। मैं ट्वेंटी एट ईयर्स की हो गई हूँ बट अभी भी मेरा जो थर्टीन फोर्टीन ईयर्स का टीनेज वाला होता है ना, वो अभी तक नहीं जा पाए हैं। आज पता है नारियल पानी के अंदर बहुत ही कम पानी निकला। दूसरा चीज़, पानी को निकालने में मैं बहुत परेशान हो गई और बहुत टाइम टेकिंग भी था। कल वाले पानी से आज का पानी तो आधा ही निकला था। सो, मुझे बहुत बुरा लग रहा था because मेरा फेवरेट है नारियल पानी पीना बट टेस्टी बहुत ज़्यादा था। मतलब अगर आप टेस्ट के अकॉर्डिंग देखोगे तो वो वीट कर रहा है क्वांटिटी को। सो, यहाँ पे मैं अपना सारा का सामान रख के आ जाऊँगी और उसके बाद अब मैं कर लेती हूँ अपना वीडियो एडिट। यहाँ पे मेरा वीडियो फाइनली एडिट हो चुका है और अभी हम यहाँ से हट के अब बना लेंगे हमारा लंच। तो कुछ ग्यारह बज चुके हैं। ब्रेकफास्ट किया था मैंने कुछ एट ओ क्लॉक मॉर्निंग में। सो ब्रेकफास्ट मॉर्निंग में ही करते हैं। मैं सिली बातें करती हूँ प्लीज़ इग्नोर। उसके बाद फिर मैंने सोचा सब्ज़ी बनाती हूँ। आज मैंने दोपहर को दाल नहीं बनाई थी तो यहाँ हम बनाएँगे ड्रम स्टिक का करी। पहले ऐसा प्लान था बट बाद में सोचा करी नहीं, अब हम बनाते हैं सब्ज़ी। तो यहाँ पे मैं सरसों के तेल में सब्ज़ी बनाना पसंद करती हूँ। सब्ज़ी में सारे मसाले डाल देते हैं, जो सब्ज़ी मसाला होता है, थोड़ा सा जीरा और हींग ज़रूर डालना होता है, उससे ना एक अलग ही खुशबू आती है। यहाँ पे कुछ कुछ रह गए थे, पता है, बहुत सारे निकाले उनके, लेकिन फिर भी थोड़े छिलके रह गए थे। तो यहाँ मसाले भुन रहे हैं तो मैंने कर लिया। अभी मैं इसको नमक डाल के थोड़ी देर ऐसे ही पकने दूँगी और जैसे टेन मिनट्स हो जाएगा स्लो मतलब गैस पे उसको पकने दूँगी और फिर बाद में पानी डालूँगी। टेन मिनट्स एकदम स्लो फ्लेम में पकने के बाद। चलो टेन मिनट्स में हम अपना आटा गूंद लेते हैं और बाकी की सारी चीज़ें क्लियर कर लेते हैं। फिर जितनी देर में सब्ज़ी बनेगी तो आटा हमारा सॉफ्ट हो जाएगा, जो उसको पंद्रह बीस मिनट चाहिए होते हैं आटे को, वो अच्छे से मिल जाएँगे और अच्छे से मिलेंगे तभी हमारी रोटियाँ भी अच्छी बनेंगी।
ठीक है तो यहाँ पे मैं पानी डाल दे रही हूँ अब। चलो अभी बनने में सब्ज़ी टाइम है, आटा भी गूंद के अच्छा हो रहा है, तब तक हम मैंगो खा लेते हैं। और देखिए यहाँ पे खाना रेडी हो गया। वो वाले मैंगो खाए, फिर ये वाला मैंगो भी लेके आई थी, बट पूरा खाने का मन नहीं किया तो बस एक स्लाइस निकाल के खा लिया और दो चपाती और drumstick की सब्ज़ी के साथ मेरा लंच कंप्लीट हुआ।
सो my YouTube family, मैं एक बार आपसे फिर कहना चाहती हूँ कि जिस तरह आपने मेरे मेकअप के वीडियोस वाले चैनल को जिस तरह से सपोर्ट किया और मुझे एक अच्छे मुकाम पे पहुँचाया, उसी तरह मेरे इस ब्लॉगिंग चैनल को भी आप लोग सपोर्ट कीजिएगा। और चैनल पे अगर आप नए हैं तो अगेन मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank thank.